अपन बगना रहे एक्सराइस नमबर 26.2 यह अधी चे वीडियोज मदे आपन इंटोडाक्शन आणी 26.1 बगित लिला है तया टाइप चेस कोश्चन आसना रहे तुम्हारा सिंपल इंट्रेस्ट आणी कंपोंड इंट्रेस्ट विचारना रहे ते कोश्चन आपनला सॉल्व क यह अजिए तो अला स्टाइत करें बगना करता फ्र्स विचिंद आप्ला 26.2 यह सचीन आप्तेंड आपन रूपी 6,000 प्रूपी सिक्साओजन संद और टो पर्चेस आ मस्चिन अफ्रेस्ट एंट्रेशन आपन रूपी सिंपल लिए ने अमांट रूपीज नाइनड रू एक मशीन घयाला बैंक करना लोन घेतना 6,000 रुपीज तर 6,000 काया होना रहा है प्रिंसिपल अमांट होना रहा है देन तेमा तेनी किती वर्षान तर आफ्टर 3 यह आफ्टर 3 यह तेनी काया केला रिटर्न केला किती 9,240 मंझे टाइम इंट्रवल किती आहे यहन तुमी ज़र आफ्टर आमशा बांट होना रहा है तर आफ्टर काड़ा रहा है तर किती इंट्रेस्ट लाग ला तेला रहा पूर्ण कराया तर आपलेवल काड़ा फॉर्मिला औरेडी स्मपला इंट्रेस्ट equal to PRT upon 100 given अपनेला सगर दिलेला है simple interest अपनेला काड़ा लगेल कारण अपनेला rate काड़ाई चाहे so simple interest is equal to A minus P amount minus principle 9,240 minus 6,000 manje principle simple interest किती आहे 3,240 तर अपनेला rate of interest काड़ाई चाहे तर R ची value काड़ाई चाहे मनन मी काड़ाई केले SI multiply by 100 upon P into T cross multiply केलो आपन तर अपनेला rate काड़ाई काड़ाई से just value put काड़ाई SI किती आलेला है 3,240 multiply by 100 P किती आहे principle amount 6,000 6,000 multiply by T किती आहे means time period 3 00 will cut सब्सक्राई जीरो कर जालेला है राइट इतर 6,000 ला थी जीरो है इतर टू जीरो ओके तर अपन काई को रिया थी नी 3 नी 3 बन जा 3 बन जा 0, 3 एट जा 108 अपन 6 तर अगें 6 बन जा 6 किती आहे 4, 6, 8 जा 48 18% पर अनम तर रेट ओफ इंट्रेस्ट अपला आलेला है 18% Option 1 is the correct answer simple question होता already सब्सक्राई गीवन होता अपने ला फक्त वैल्यू पुट करून आंसर काडाई चाथ तर अपने बगुण गया पहला question अपने जाए नेक्स कोष्चन ला अपने जाए नेक्स कोष्चन ला अपने बगुण तर बगुण आपने नेक्स कोष्चन काया है रूपीज 10,000 at the rate of 10% पर अनम, Simple Interest become an amount 13,000 इन थी यह, in how many years will the same principle at the same rate of amount 14,500 तर बगा 10,000 अहे प्रिंस्पल अमांट तर तर चावर 10% काया है rate of interest आहे तर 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 शीम्पल इंपरस्ट चाआमांट आहे 13,000 मन्जे सपोस्ट तुमी 13,000 मले 10,000 अपने लेस केलो सिंपल इंट्रेस्ट मदूर अमांट जर लेस केलो तर अपने ला काया मिना रहा है main principle 3,000 3,000 मन्जे काया अता इतबगा प्रुस्चन तमी समझून ग्या तोटल अमांट 13,000 माइनस 10,000 मन्जे 3,000 इंट्रेस्ट आलो 3,000, 10,000 मन 3,000 इंट्रेस्ट 3 वर्षा साथी मिनों टोटल किती जाले 13,000 तर तेनी काया विचार ले प्रत्तेक वर्षाला किती इंट्रेस्ट असना रहे और लास्ट अमांट जो मां 14,500 रेट अफ अमांट होना रहे जे दाइचे आहे ते तर ते वर्षाला किती इंट्रेस्ट पढ़ला मंजे किती वर्ष ते फेडाव लागला तर बगात 3,000 3,000 इंट्रेस्ट हे तर कड़ा दा तुमाला मंजे 10,000 प्रिंसिपल अमांट वर तीन वर्षाने आपन 13,000 जर पे केलो तर प्रत्तेक इयर ला 1,000 इंट्रेस्ट लागला तर टोटल लास्ट फाइनल फिगर काया है 14,500 तर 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 आपन 1,000 लेस केलो तर किती रहना रहे 4,500 मंजे प्रत्तेक वर्षाला 1,000, 1,000 असा वाड़त गेला मंजे 10,000 वर 1st यर ला 1,000 2nd यर ला 1,000 3rd यर ला 1,000 4th यर ला 1,000 तर 4,500 मंजे 4,500 बरबर तर कुश्चन सम्जुन गया प्रत्तेक वर्षे ला 1,000 लागना रहे तर तर किती वर्षे इंट्रेस्ट लागला करन टोटल हे फिगर अपनला दिलेला है मनुन 14,000 मनुन 1,000 मदे लेस केलो तर आंसर आलेला है 4,500 तर अप्शन कुटला करेक्ट आहे अपला अप्शन 4 4.5 यह ओरल ही तुम्हीं काल्कुलेट करून करूशा कलास्ता वक्त दुम्हाला सम्जार पैजे मनुन मी यह डिटेल मदे लेला है तर यह बगुन गया easy आया question option 4 is the right answer तर बगुया अपला next third question काया है अप्रिंसिपल डबल्स in a 5 years at particular rate of simple interest in how many years will the amount of same principle at the same rate be 3 times the principle तर इतबगा अप्रिंसिपल डबल्स 5 years in particular एक particular rate of interest आहे सपोज एक प्रिंसिपल आहे तर 5 बर्षानी क्योडें interest होना रहे कि ते प्रिंसिपल आमाउन डबल होना रहे सपोज प्रिंसिपल आमाउन 10 आहे तर 5 बर्षानी किती होना रहे 20 होना रहे एक simple छोटया नंबर मझे चुमी consider करून बगा तर किती बर्ष ते ज़ेम अमाउन्ट अफ प्रिंसिपल मझे ते चे रेट चे सेम प्रिंसिपल 3 ताइम्स दे प्रिंसिपल कदी होना रहे मझे 5 येर्च चे एक कंसेप्ट रेगर धाला और 3 ताइम्स दे प्रिंसिपल असेल तर तर किती बर्षानी वाढ़ना रहे 3 ताइम्स कदी होना रहे तोछ तोछ रहार हम फाच वर्षे ला टिनिप्यल्वा आमांड सपोस्च तेन र्टेम्रा राही ह सब्सक्राएं हुई प्रिइन प्रिंसिर्पल आमांट वाढना रहा है Igor कोश्चन आहे अपने यह काड़ाई चाहे मैं अल्रेडी ते सॉल्व के लिए करन्ट कन्फीजन तुम्हाला क्रियेट होने मनुन प्रॉपर्ली मना समझन सांगता ही अथा गिवन का आहे करन्फी अमाउंट 3 इंटि पार्णिपल मन जी 3 तैम द प्रिंसिबल ने सकेंना आहे गाँभाँ हो मैंने यह स्वेल प्रिंसिपल आपर सें रेट प्रिंसिबल्ग लाँवन आंड ओ आमॉन् अमाउंट का आसना राहे PRT upon 100 Simple Interest Formula दिलेला है A मन्जे काई amount equal to 3 into principal That is 3P minus P That is 2P तर PRT upon 100 तेमाँ 2P आल RT अधा अप्रेला काई काड़ाई चै PP इता कट होता है दो नी कड़ू So RT equal to 100 into 200 मन्जे काई rate आणी time period सब्रेट आणी time period करन अप्रेला काई काड़ाचे किती वर्षा नी principle amount का होना रहे 3 times होना रहे ते काड़ाचे मनुत आपन काई कeilो आधी RT मन्जे आधी आपनो आर काड़ाचे मन्जे आधी आप्रेला r काड़ाचे मनुत करन ते हे एक काई जाला है equation जाला right हे equation जाला second condition काया है a equal to 2p मझे जे first question starting लगाया है बगा principle doubles in 5 years 5 years नी 5 years नी principle double होनार आहे amount पेक्षा मझे अमाउंट equal to 2 times the principle जहां क्योंवा जहां time period 5 वर्षा जास नारा है so si equal to a minus p same आता a इतकाया हे 2 times the principle इता 3 times होतो इता 2 times आहे 2 times minus p equal to p same condition हे जे सरक्त अपले अपलाय करना रहे prt upon 100 equal to p so rt equal to 100 इता 200 आला होतो अथा इता rt equal to 100 आला r equal to 100 आपों t इता time period 5 years अपलेला महिती आहे मणों अपन इता time चाज अगेला 5 years पूट केलो answer आलेला हे 20 rate आले इता का करू शकलो नी करण इता time period अपलेला महिती नहीं हे अपलेला काडायचे time period हेच अपलेला काडायचे मणों इता अपनला condition महिती होता condition अपन अधी थे ऊंगे अतलो इता अपनला कडाला ता rate of interest आलेला हे 20 तर हे r ची वहल्यू जा हे 20 पूट इन equation 1 equation 1 मदे का पूट के लो कराण हेच कोश्चन आहे जवंवा 3 times असते principle amount पिक्षा तेज कोश्चन आहे मणों अपन equation r ची वहल्यू हेच पूट के लो so t equal to 200 इता आलेला हे already t equal to 200 अपन आर ची वहल्यू आपन काडलेला हे 20 so answer is 10 मन्जे धा वर्शा नी काय होना रहे amount of the principle 3 times principle काय होना रहे amount पिक्षा 3 times होना रहे किती वर्शा नी 10 years नी 5 years ला question समझुन गया 5 years ला principal amount काया हे principal amount जे आहे 5 years ला तेने अल्रेडी दिलेला हे condition 5 years ला particular rate of simple interest principle double principle double होना रहे rate of simple interest रहे principle double होना रहे 5 years ला amount पिक्षा and 10 years ला काय होना रहे 3 times होना रहे amount पिक्षा transfer मन्ण काय रहे 10 years ला तेने आहे condition अपनला काया ला फक्त थोड़स situation इता handle करून solve कराया चाह होता मनून थोड़ा properly समझुन गया video pause करून तुम्ही बगू शक्ता कसे solve के लिए विवस्तित question बगून गया तुम्हाला समझुन काया तर option कुटला करेक्ता है आपला 10 years option 1 is the right answer तर ये बगून गया अपन बगना रहे next question okay student तर भगूई आपले next fourth one question काया हित among the following option which plan would be economically for housing loan एक housing loan कराया चाहे तर त्या साथी खाल चे कुटले option करेक्त आहित आसा तनी विचार ले तर actually first बगा interest 60 Rs.60 on principal Rs. 250 for 1.5 years तर पहिला option आहे अपला interest रसना रहे interest equal to 60 Rs. 60 किती principal amount 250 वर for 1.5 years okay तर बगा 250 Rs. 250 आपला suppose एक तेनी एक छोटा आमांट मदे दिलना है तुमाला करना है साथी suppose 250 अपला principal आहे राइट प्रिंसिपल आहे अपला 250 तर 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 जावर 60 Rs. 60 रूपीज इंट्रेस जीलो 1.5 years साथी मनजे 1 year साथी किती होना रहे 310 मग हाफ यहर से 30 Rs. 340 रूपीज तोटल अपला 340 Rs. 60 रूपीज इंट्रेस जासतो होते सो है हाउसिंग लोन साथी परवड नार में सपोसे तो में मुठ्या आहे चात बगेता तरी ते खुब जासती परसेंटेश होते है मनंते होनार में इंट्रेस 28 रूपीज प्रिंसिपल अमाउंट 70 पर फाइएर्स तर हे 5 यह सर्टी पन रेट जासते है आपन प्रत्ते की यह लाँ 28 28 रूपीज मंझे हाफ प्राइस परेंटे यह ते मनं हे ही प्रॉफिटेबल नहीं है मंझे प्रॉपर नहीं है तर 74 इंट्रेस्ट 74 आहे प्रिंसिपल अमाउंट जासता है 500 पर टू यह इता बगा इंट्रेस्ट पन कमिया है 74 फाइव इंट्रेस्ट पन पन पे करना रहे तर 574 प्लस परस 74 इंट्रेस्ट यह तर 59 आहे बगा 648 आपन पे करतो दोन वर्शे साथी तर कमी इंट्रेस्ट आहे मनून आपन आपन हाउजिंग लोन साथी कुटल प्रेफर करूशक्तों तर ओप्शन 4 राइट ओप्शन 4 आपन रवसित प्रेफर करूशक्तों अमांट पन जासता है आउजिंग लोन इंट्रेस्ट बेडर सिम्पल इंट्रेस्ट प्रेंट इंट्रेस्ट आहे इंट्रेस्ट कुटी तर अपनला काई काड़ाई चाहे? टाइम पिरेड तर इता हैं, हो मैंनी यह सिंपल इंटरेस्ट on 700 at the rate 12.5% per annum B525 तर अपनला टाइम पिरेड काड़ाई चाहे नेक्स्ट अपन चालू करिया 525 तर गीवन अल्रेड याहे? तर SI equal to PRT upon 100 है अपनला formula अल्रेडी महितिया है ओके तर PRT महितिया है, तर टाइम पिरेड काड़ाई चाहे तर SI into 100 upon P into R तर बगा, SI अपनला कितिया है? अपनला वैल्यो पूट करिया 525 multiply by 100 P कितिया है, प्रिंसिपल 700 into R कितिया है, rate 12.5 राइट तर पुड़क आयना रहे बगा 12.5 हो आये, तर तला आपन decimal काड़नाय साथ आपन divided by 10 करुशक्तों आये ते 10 वर हैना रहे अधी 00 कट बरोबर, ता 7 नी डारेक्ट तोरु शक्तों 7 वन जा 7, 6 जा 48 48, 50, 52, 45 35, राइट अपन 12.5 ला करुया मांजा अपरले इजी पड़ेल करन युनिट मदे 5 आये 7 चो होनार ने इतर पुड़ है चो calculation बगा 5, 25 अपन इन्टू 10 हे 12.5 चो 12, 125 अपन, काई आना रहे 10 तर 10 ते वर जाना रहे decimal, तो रित आ आना रहे 7 इन्टू 125, राइट तर इतर सिंपल calculation आहे अपन 5 ने डिवाइड कर जाओ शक्तो 5, 2 जा 5, 5 जा 5, 1 जा, 0 5, 5 जा, then again 5, 5 जा 5, 2 जा, परत 5 ने करू शक्तो, 5, 1 जा 5, 2 जा, 5, 1 जा 7, 1 जा, 7, 3 जा 3, 2 जा, 6 calculation पाट इंपोर्टन्ट आहे तर आंसर आरेला हे आपला 6 इयर्स ओके ताइम पिरेट काड़ाइचा होता कोश्चन सम्जून ग्या अल्रेडी गिवन आहे तक मला फॉर्मिल मेदे पुट कराइचा आणी आंसर काड़ाइचा तरे बगुन ग्या आंसर 6 इस जा राइट आंसर आपन जाविया पुट्चा कोश्चन दा तर बगुया आपला नेक्स्ट कोश्चन काया है अनुरादा डिपोसिते रूपीस 15,000 इन बैंक फोर थी यर्ज अग्सिंपर इंटर्स इफ शी रिस्यूद रम बैंक रूपीस 24,000 अग्सिंपर आप पुट्चन दे पुट्चन तर इता अनुरादा नी बैंक मदे पैश्य डिपोसित के ले 15,000 फोर थी यर्ज सिंपर इंटर्स वर मग ती थी यर्ज न अन्तर किती बैंक इतना अमाउंट काली 24,000 मग तीला किती रेट ओफ इंटर्स नी ते पैश्य मिलाले हे अपरेला काड़ाईचे तर सिंपल आहें बगा गीवन आहें अपरेला ओल्रेडी P प्रिंसिपल अमाउंट 15,000 ती दिपोजिट के लिए तीन वर्षा नंतर तीरा मिलाले अमाउंट 24,000 सो सिंपल इंटर्स इकवल तो A-P अमाउंट मैनस प्रिंसिपल अमाउंट आहे 24,000 माईनस प्रिंसिपल आंसर आलेला हे 9,000 आपेला ओरान rate of interest काड़ें अमाउन अपन आइसाए काड़ून घरलो Si equal to prt upon 100 that is R equal to Si into 100 cross multiply P into t सकत मिका यह केले हे यह value पूट केले now remaining is the calculation part 0,0 cut 3,0 right 3,1s आ 3,3s आ 3,1s आ 3,5s 5,1s 5,2s 0 yes here is the answer Rate of interest is what? 20% per annum तर option कुटला करेक्टा है आपला option 1 is the right answer Easy question होता, given होता, है टाइप चे question आले की easy तमी क्रेक करूँ शेक्ता तर question एणावचा है तर है टाइप चे, given आखनेला है Question समझन घ्यानी solve करा Okay student, तर बगविया आपला next 7 question काया है What is the principal if it amounts to Rs. 3,528 at 5% per annum compound interest for 2 years तर हिता प्रिंसिपल काड़ेचा है, इता compound interest आपला यूज काला है Compound interest formula, तर गिवन आल्रेडी काया है बगा Amount आपला है 3,528, rate आपला है 5% आपला है 2 years साथी Compound interest आपला काड़ेचा है प्रिंसिपल तर गिवन आपला है, तर गिवन आपला है A equal to P in bracket 1 plus R upon 100 bracket complete T that is years आपला है पुट काड़ेचा है values, तर गिवन आपला है पुट काड़ेचा है वैल्यूस Okay तर गिवन आपला है अमांट माहिती आपला है 3,528, आपला काड़ेचा प्रिंसिपल 1 plus R आपला है 5 upon 100 T is what? 2 years Okay 3,528 equal to P 5 आपला है 5,2 आपला है 0 आपला है 1 upon 20 तर इता काड़ेचा है 20 plus 1, 21 bracket मी solve करूंगे थे, इकर 20 आपला है 21 upon 20 bracket square तर P ची वैल्यू काड़ेचा है P equal to 3,528, cross multiply होता है 21 square is nothing but 21 into 21 तर है 20 verse आपला है 20 into 20 upon 21 into 21 तर तुम्ही जोड़ा तुम्हाला calculation easy करता है तुम्हाला easy करता है तुम्हाला easy solve होता है 3 नी करू शक्तो आपन 3 plus 5, 8, 8 plus 2, 10, 10 plus 8, 18 मंझे 3 नी डिवाइड हो शक्ते है 3 च डिविजिबला है 3 7 जा, 3 1 जा, 3 1 जा, 2 remaining 3 7 जा, 21, 1 remaining 3 6 जा अगेन 3 नी करू शक्तो का, 7 नी करू शक्तो, 1 plus 1, 2, 2 plus 7, 9, 9 plus 6, 15 अगेन 3 नी जा हो शक्ते, 3 7 जा, 3 3 जा, 9, right 2 remaining 3 9 जा, 27, 3 2 जा मनझे बगा किते हाला वर, ओके थोड़ा सा आपन इजी करेलो तर होते है, 3 92 into 20 into 20 upon 7 into 7 7 नी जा जाते का बगे डारेक, 7 जा, 7 5 जा, 35, 7 6 जा, 42 2, again 7 1 जा, 7 8 जा, 8 into 20 into 20 that is 2 to the 4 that is 400 into 8, 4 is 32, that is 32, that is 2 zeros, so answer is what? 3200 that is option 1 is the right answer सग्र गिवन आहे, आपने ला formula मदे पूट कराएचे, तुम्हाला हेचे इंपोर्टन काया हे, एक ता तुम्हाला हे formula लरन पाएचे ते चालां तर तुम्हें सा calculation speed, that is more important तर हेचा तुम्ही वेर जासता घातला, तर आंसर याला वेर रागना राहे, so keep practice, practice कराचे चला, यहाचे ताइप चे कोश्चन ग्यून, जोड़ो तुम्ही काल्कुलेशन सा पीर वाड़ो था, ते उड़ो तुम्हे साथी plus point आसना रहे, okay, तरे बगुन ग्या, आपन बग्या, next question Okay, student पर बग्या, आपने next 8th question काया हे, the population of city increases by 10% every year, its present population is 3,2500, then what is the population 2 years ago? आपने ला काड़े चे दोन वर्षा अधी किती population होता, प्रत्यक वर्षी 10% increase होता है अथा, जर जहां आपने population से जहां काड़तो, ते आपने उचाना यूज होता है, compound interest, right, तो simple interest नसते है, compound interest यूज होता है तर, compound interest मदे कासा असते बगा, every year, suppose, आपने अपने आपने बग्या, 2 years ago population काड़ाई चे, so, population, let population 2 years ago consider 100 okay 100 होता population 2 years ago ह्या टाइप चे कोश्चन मदे जे ही परसेंटेज आसु दे इंट्रेस्ट काड़ाई आसु दे जे आपन consider x चायो जी the 100 consider थेलो तर आपला easy होता calculate करेला तर 2 years ago suppose population आहे 100 तर प्रत्यक वर्षिला 10% increase होता है तर 1st year then after so after 1 year population will be 10% increase मन्जे 100 से 10% 110 राइप अथा second year population will be 110 राइप 10% राइप 10 10 plus 10% of 110 का करण कंपॉण इंट्रेस्ट आहे इंट्रेस्ट राइप अशनर आहे but 1, 2, 1 okay मन्जे सपोज दोन वर्षा आधी जर 100 राइप तर second year ला population आहे 121 सपोज present year ला 100 राइप तर two years two year population आशनर आहे 121 तर अपनला काडाइचे हे x present year काडाइचे हे या हे present year present year अपनला काडाइचे after two year after two year तर गिवन दिलेला आहे present population sorry present population आहे x तर two years ago काडाइचे हे two years ago 100 है मैंजे अपनला present population let the population two years ago 100 है तर two years ago अपनला calculation काडाइचे हे after two years ने present year two years before असा या पनला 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 आहे present population आलेला हे 121 राइचे हे इफ population 100 आसेल two years ago two years ago population 100 आसेल तर हमा present year 121 two years ago तर अपनला काडाइचे आहे तर हमा present population किती आहे 302 500 तर अपनला काडाइचे x ची वैल्यू राइच in this case we should cross multiply तर का या राहे बगा 121 x equal to 100 into 302 500 आता आपनला काडाइचे x ची वैल्यू so x equal to 100 into 302 500 आपन 121 अता रहे लेला है फक्ता काल्कुलाइचे पाड 121 आहे तर 302 500 आहे कन्फूज है ची नहीं है 77 5 रिमेनिंग 11 5 जा 0 0 अगेन 11 नहीं करूशक्तो 11 वन जा 6 रिमेनिंग 11 वन जा 11 11 5 जा सोरी आता इता 11 वन जा इता 2 ये ना रहे 11 2 जा 22 ओके 11 2 जा 22 एट रिमेनिंग एस हां आता इता पूड का ये ना रहे 11 2 जा 22 11 5 जा 0 0 तर 100 इंटू 2 5 0 0 किती ये ना रहे बगा 2 5 1 2 3 4 वो इन इस तरेंस 100 थाजन 10 थाजन लाग 2 लाग 50 थाजन is the population of the 2 years ago मुझे 2 वर्षा आधी 2,50,000 होता है तर चनल तर एका वर्षा ला 10 परसंट एका वर्षा लाग 10 परसंट इंकीज जाला तर population जाला 3,25,000 तर option कुछला करेक्टा है option 4 is the right answer थोड़ सक्क्लिक करात होड़ से समझून घ्या तुम्ही जोवाही population 100 थाजन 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 होना रहे सपोज तुम्ही एकस थाजन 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 क्यालकुलेशन लेंदी होताना रहे सो बेटर वे तुम्ही आल्वेज 100 थाजन करोन इजीली है थाजन कीज कोशन का चल रहे ओके स्टूडएंट तेज अपले 26.2 आप्ले 25.2 कंप्लेट घाले ये ज़ए लाहे ये ज़ँ नहीं कहीं कई केरी जस्ती तहका में लिहोन पाट्वा आणि अपले live session जासे ते ला join वा subscribe कर आए वीडियो ला ज़रू subscribe कर आई ते ला अपन सर्कुलेट कर आए ते नहीं scholarship साथी help हो दे आणि Practice करत रहा keep practice, thank you